हेलो दोस्तों, वेलकम बैक एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Raja cricket prediction में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे बिग बैश के मैच नंबर 15 के बारे में जो खेला जाएगा 26 दिसंबर 2022 दोपहर बारह बज के पैंतीस मिनट से, और ये खेला जाएगा सिडनी क्रिकेट ग्राउंड सिडनी में। और जो दो टीम है जिनके बीच ये मुकाबला होगा ये होगा सिडनी सिक्सर और मेलबर्न स्टार के बीच। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ बता देता हूँ कि हम आपको इस वीडियो में बताएंगे दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन, कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग है कौन सी वीक है ये बताएंगे, किसके कितने परसेंट चांसेस हैं जीतने के ये बताएंगे, ठीक है। प्लेइंग इलेवन बताएंगे, DREAM11 बताएंगे, सारी चीज़ें आपको बताएंगे, PITCH REPORT के बारे में बताएंगे, कौन कौन से अहम प्लेयर हैं, की प्लेयर्स हैं जो अच्छी परफॉर्मेंस देंगे वो बताएंगे। तो वीडियो को पूरा देखें और सबसे ज़रूरी चीज़ हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें और Whatsapp नंबर हमारा है चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे, स्क्रीनशॉट ले लें और टेलीग्राम पर हमें फॉलो करें। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जाकर ज्वाइन कर लें। वहाँ पर आपको विनर टीम मिलती है, DREAM11 मिलती है, कौन सी टीम जीतने के कितने चांसेस हैं, ये सारी अपडेट आपको वहाँ पर मिलती है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले हम बात करते हैं टीम मेलबर्न स्टार के बारे में। देखो मेलबर्न स्टार ने अभी तक तीन मुकाबले खेले हैं, तीन में से दो हारे हैं, एक जीतते हैं, ठीक है। यानी बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस अभी नहीं दे पाए हैं, लेकिन अभी क्या है स्टार्टिंग है बिग बैश का, तो आपको और भी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी क्योंकि ये सारी चीज़ें चेंज होंगी अभी। अब बात करें ओपनिंग पेयर की कि ओपनिंग कौन-कौन करेगा। ओपनिंग में जोई क्लार्क और थॉमस रोजर्स करते हैं ओपनिंग, दोनों ताबड़तोड़ बल्लेबाज हैं, अच्छा खेलते हैं, ठीक है। और जोई क्लार्क ने शतक भी लगाया है, तो ये फॉर्म में भी चल रहे हैं। वन डाउन की बात करें तो वीओ वेबस्टर बहुत तेज़ खेलते हैं, आपने देखा होगा बीस बाईस गेंदें खेलेंगे, चालीस पैंतालीस रन बनाकर जाएंगे, ठीक है। तो वन डाउन पर ये हैं। नंबर चार पर हैं मार्कस स्टोइनिस। अभी तक तीन मैच हुए हैं, तीनों मैचों में वही जीरो जीरो और एक में चार रन बनाए थे सात गेंदों में, तो इनकी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं चल रही है या आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, लेकिन बड़े बल्लेबाज हैं भाई, कभी भी फॉर्म में आ सकते हैं। अब बात करते हैं नंबर पाँच की। नंबर पाँच पर हैं हिल्टन कॉर्टराइट, अच्छे बल्लेबाज है, धांसू बल्लेबाज है, लेकिन पता नहीं क्यों नहीं खेल पा रहे हैं अभी, समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। या तो कह सकते हैं कि अभी नीचे ज़्यादा आ रहे हैं खेलने के लिए तभी ये अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे हैं, या फिर अभी आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं, ये भी कह सकते हैं। फिर बात करते हैं निक लार्किन की। नंबर छः पर निक लार्किन है, अच्छे हैं और बल्लेबाजी में मतलब अच्छा प्रदर्शन करते हैं, अच्छे रन बनाते हैं। उसके बाद नए इन्होंने खिलाए हैं कैला बेली, मैंने ठीक है, मैंने नंबर नौ पर नाम नोट कराया इनका, कैला बेली बहुत अच्छे मतलब एक ऑलराउंडर हैं और बड़े बड़े हिटिंग में बिलीव करते हैं। लास्ट मैचों में भी चौदह चौदह गेंदें खेली थी, पच्चीस रन बनाए थे, अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं। फिर आ जाते हैं नंबर आठ पर लुक वुड, अच्छे हैं, बल्ला भी घुमा लेते हैं, बॉलिंग बहुत अच्छी करते हैं। इसके बाद बॉलिंग में आ जाइए कॉटन नाइल हैं, एडम जंपा हैं, ठीक है, और बोल्ट हैं, ट्रेंट बोल्ट। ये इनकी बॉलिंग है, बॉलिंग अच्छी है और बैटिंग भी अच्छी है, तो उम्मीद है कुछ अच्छा आपको इस मैच में देखने को मिल सकता है।
अब बात करते हैं सिडनी सिक्सर्स के बारे में। तो कुछ सिडनी सिक्सर्स बहुत अच्छी टीम है, बड़ी फ्रेंचाइजी है। पर्थ के बाद अगर किसी ने सबसे ज़्यादा खिताब अपने नाम करे हैं, पर्थ ने चार बार जीता है बिग बैश की ट्रॉफी, सिडनी सिक्सर ने तीन बार जीता है, ठीक है। लेकिन परफॉर्मेंस की बात करें, अभी तो पॉइंट टेबल में वही परफॉर्मेंस चल रही है, तीन मैच खेले हैं, एक जीते हैं, दो हारे हैं। लास्ट मैच ये जीते थे सिडनी सिक्सर, ठीक है, डिफेंड करा था इन्होंने मैच, अपने ही होम ग्राउंड पर था, चौदह चौदह ओवर का मैच करवाया गया था। ओपनिंग की बात करें तो कर्टिस पीटरसन है, जॉस फिलिपी हैं, दोनों ही बल्लेबाज हैं, धांसू हैं, ओपनिंग करेंगे। दोनों लास्ट मैच में रन बनाए हैं, संकेत दे दिया है कि फॉर्म में आ चुके हैं। वन डाउन की बात करें, जेम्स विंस हैं, अभी फॉर्म में नहीं है, लेकिन भाई ये अच्छे बल्लेबाज हैं मिडिल ओवर के, चाहे वो टी ट्वेंटी हो या अंतर्राष्ट्रीय हो। नंबर चार पर है मोइस हेनरिक्स, बल्ले से अभी कोई कमाल दिखा नहीं पाए हैं, उम्मीद है कि ये भी अच्छी परफॉर्मेंस स्टार्ट कर दें। सबसे भरोसेमंद बल्लेबाज इनके जॉर्डन सिल्क पाँच नंबर पे खेलते हैं, अच्छे बल्लेबाज हैं, मुझे पर्सनली पसंदीदा हैं, तो ये टीम यहाँ तक बहुत स्ट्रॉन्ग है। नंबर छः पर है डैनियल क्रिश्चियन। ये भाई देखो पूरे बिग बैश में कुछ करें ना करें, लेकिन खेलेंगे हर मैच। रीजन इसका यह है कि ये दो मैच बहुत अच्छे उड़ाते हैं, कम से कम अच्छे मतलब रन बनाते हैं उसमें। और ये कौन से दो मैच में कब मैच को जिताएं, तो भाई ये मैच विनर बल्लेबाज हैं, अपने दम पर जिताते हैं। तो ये आपने देखा होगा ये बाहर बहुत मुश्किल से बैठने वाले हैं। नंबर सात पर हैं हैडन खेर। हैडन खेर भी अच्छे हैं, पता होगा आपको, रन बना लेते हैं, लंबी लंबी हिटिंग कर लेते हैं, सारी चीज़ें मतलब एकदम से बढ़िया हैं इनके पास। और बात करते हैं बॉलिंग की, तो सीन अबॉट हैं, नवीन उल हक हैं, स्टीव कॉफ़ी हैं और टॉड मर्फी हैं। टॉड मर्फी को खिलाया है, ठीक है। मर्फी ने गेंदबाजी भी अच्छी कराई थी, देखा होगा आपने, और ये बहुत अच्छे मतलब गेंदबाज हैं। तो इनकी बॉलिंग बहुत स्ट्रॉन्ग है, बैटिंग बहुत स्ट्रॉन्ग है। रीजन इनका यह है कि तीन मैच में से दो मैच हारे हैं कि इनकी बल्लेबाजी किसी मैच में नहीं चली है, ना जेम्स विंस चले, ना हेनरिक्स चले, ना जॉर्डन सिक चले, ना डैनियल क्रिश्चियन चले, ना कर्टिस पीटरसन, ना जॉस फिलिपी। जब छः सात बल्लेबाज कुछ नहीं करेंगे तो भाई टीम तो हारेगी। लेकिन इस मैच में उम्मीद है कि बढ़िया खेलेगी ये, मज़ा आने वाला है मैच में। सिडनी में मैच है, सिडनी के अपने घर में मैच है ये। PITCH REPORT की बात करें सिडनी क्रिकेट ग्राउंड की, तो अभी तक उनचास मैचें खेले गए हैं इसमें डोमेस्टिक के। उनचास में से बाईस जीते हैं बैटिंग फर्स्ट ने, छब्बीस जीते हैं चेस ने, एक मैच टाई हुआ है। एवरेज स्कोर की बात करें तो एक सौ अट्ठावन है और हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो दो सौ तेरह रन है, सिडनी सिक्सर ने बनाया था चार विकेट के नुकसान पर। लोएस्ट स्कोर की बात करें तो मेलबर्न स्टार का है इकसठ रन पर ऑल आउट हो गई थी। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो बिलो स्कोर वन फिफ्टी उन्नीस बार है, यानी एक सौ पचास से कम स्कोर बना है उन्नीस बार, एक सौ पचास और एक सौ उनहत्तर के बीच बना है ग्यारह बार, एक सौ सत्तर और एक सौ नवासी के बीच बना है ग्यारह बार। मतलब हाई स्कोरिंग भी आपको देखने को मिलते हैं यहाँ पर रन। अब बात करते हैं एबव स्कोर वन नाइन्टी, एक सौ नब्बे से ज़्यादा यानी स्कोर बना है आठ बार, ठीक है। तो आपको इसमें कम से कम एक सौ साठ से एक सौ अस्सी के बीच वाला स्कोर देखने को मिल सकता है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, हेड टू हेड मुकाबलों की बात करी जाए तो टोटल अठारह मुकाबले खेली हैं दोनों टीमें। छः बार जीता है मेलबर्न स्टार ने यानी छः मैच, और ग्यारह मैच जीते हैं सिडनी सिक्सर ने। एक मैच इनके बीच टाई हुआ है।
अब आगे चलते हैं की प्लेयर्स की तरफ नज़र डाल लेते हैं एक बार। की प्लेयर्स मैं पहले ही बता चुका हूँ, मैं उन लोगों के लिए देता हूँ जो DREAM11 वगैरह बनाते हैं, तो एक बार भाई इन पर नज़र डाल लें, इन्हें आप अपनी DREAM11 में सेलेक्ट कर सकते हैं, चुन सकते हैं, ठीक है। तो मेलबर्न स्टार के की प्लेयर्स मुझे लगता है होंगे Joey Clark, Beau Webster, Marcus Stoinis form में आ जाएंगे, Hilton Cartwright, Trent Boult, Adam Zampa. दूसरी तरफ सिडनी सिक्सर के जो की प्लेयर्स हैं वो होंगे Curtis Peterson, Josh Philippe, James Vince से भी उम्मीद है कि ये अपनी फॉर्म में आ जाएंगे, और जॉर्डन सिल्क। और बॉलिंग में जैक्सन बर्ड रहेंगे और इजराहुल लक नवीद रहेंगे। दूसरी तरफ मैंने बॉलिंग में ट्रेंट बोल्ट और एडम जंपा को डाला है, तो मैच अच्छा होगा, ये की प्लेयर्स रहेंगे। और सबसे ज़रूरी चीज़, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है दोस्त, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, click on bell icon, bell icon को क्लिक कर लें। विनिंग टीम ऑन टेलीग्राम और व्हाट्सअप पे मिलती है हमारी, तो व्हाट्सअप का नंबर आपके सामने है चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे, ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पहले ही बता चुका हूँ, किसी को लिंक ज्वाइन करने में दिक्कत हो रही है, ओपन नहीं हो रहा है लिंक, कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो डायरेक्टली व्हाट्सअप पर मैसेज कर देना, हम व्हाट्सअप के थ्रू भी आपको टेलीग्राम का लिंक शेयर कर देंगे। तो चलिए दोस्तों, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।